हेलो एवरीबॉडी, इस चैनल में आप सभी को हार्दिक स्वागत है एक नए प्रोडक्ट रिव्यू के साथ। मैं Cheng Chang, नमस्ते, सलाम अलैकुम। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के एक नए प्रोडक्ट रिव्यू। तो इस वीडियो एक कोई नए प्रोडक्ट नहीं है। देखिए आपके सामने ये hinge कब्जा मैं खोल कर रखा हूँ। तो मैंने आपको एक थोड़ा सा देखिए, अभी मैं किचन बना रहा हूँ। तो किचन में तो किचन में जो आ, पल्ला होता है, जो आ, डोर होता है, so why I am using this butt hinge on this door. जो, जो भी पल्ला है, पल्ला में हमने क्यों इस्तेमाल कर रहा हूँ और क्यों मैंने जो आ, जो ऑटो hinge है, जो HYDROLIC hinge है, वो मैं क्यों यूज़ नहीं कर रहा हूँ, वही मैं आपको बताऊँगा। और, और इसके लिए मुझे दो महीने से थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ा। रिसर्च करके मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये मैं क्यों यूज़ कर रहा हूँ, ऑब्वियसली ड्यूरेबिलिटी के लिए, ड्यूरेबिलिटी और maintenance free करने के लिए ये मैं यूज़ कर रहा हूँ। इसमें थोड़ा सा डिसएडवांटेज है, थोड़ा सा, एकदम थोड़ा सा है, लेकिन इसमें एडवांटेज ही एडवांटेज है। तो वही मैं आपको बताऊंगा। तो ये जो टेक्निक है, ये टेक्निक ये वेस्टर्न का है। जो वेस्टर्न लोग होता है वो क्या करता है, वो ये जो ये डेढ़ भाज वन एंड हाफ फोल्ड ये बट hinge है और ये और ये फुल बट, ये ये नॉर्मली बट hinge है। देखिए ये नॉर्मली बट hinge है, ये स्टील का है। ये इसका दाम ज़्यादा नहीं है, फोर्टी रुपीज़ है और इसका दाम थर्टी फाइव रुपीज़ है। ये थ्री इंचेस का है। तो ये तो आपको दिखाने के लिए देखिए हम लोगों ने इनर माइका जो इनर लैमिनेट किया है, तो ये इनर लैमिनेट एडवांस का वो भी मैंने पूरा वीडियो बना कर दिया हूँ। तो मैंने क्यों यूज़ कर रहा हूँ वही मैं आपको बताऊंगा। तो आप लोग अगर ये यूज़ करेंगे पैसा भी बचेगा और ड्यूरेबिलिटी ये जितना दिन वो बोर्ड रहेगा, जितना इसका आप अगर देखिए ये मैंने ग्रीन प्लाई का मैंने इस्तेमाल किया। ग्रीन प्लाई बहुत ही अच्छा है, बहुत ही एकदम कमाल का चीज़ है ये ग्रीन प्लाई वाला। ग्रीन प्लाई में आप अगर ऐसे करके ठीक से ड्रिल करके लगाएंगे तो ये तो फिफ्टी इयर्स तो आंखें बंद कर ये चलेगा ही चलेगा, ये आंखें बंद कर कर। आप अगर देखिए मेरे पास तो वो आ, वो सैंपल कॉपी नहीं है, तो सैंपल कॉपी करके मैंने ये वीडियो नहीं बनाऊंगा। तो जो जितना भी सारा इंडियन जो मैंने देखा, इंडियन जितना भी सारा लोग हैं, सो मॉड्यूलर किचन के लिए जो जितना भी सारा वो जो HYDROLIC hinge होता है, जैसे कि ऑटो hinge होता है, auto soft auto soft hinge होता है, टू डी hinge होता है, थ्री डी, जितना भी two D three D auto hinge जितना HYDROLIC hinge होता है, तो मैं कहता हूँ जो HYDROLIC hinge है, HYDROLIC hinge में जो HYDROLIC होता है एक सिलेंडर की तरह HYDROLIC होता है, उस HYDROLIC अगर कभी भी ख़राब हो जाए तो आप लोग you can't repair this hydraulic. अगर तेल डालो, कुछ भी डालो, HYDROLIC के अंदर एक लिक्विड होता है, थोड़ा सा एयर रहता है, वो अगर थोड़ा सा डस्ट उधर में जाकर HYDROLIC ख़राब हो जाएगा तो क्या होगा, मैं आपको बता देता हूँ। ये जो दरवाज़ा है अगर ख़राब हो गया, जिस पोजीशन में वो ख़राब होगा, ऐसे अगर इस पोजीशन में जैसे देखें, ये पूरा फुल पोजीशन है लॉक करने के लिए, ठीक है, ये फुल पोजीशन लॉक करने के लिए अगर वो इस पोजीशन में ख़राब हो गया तो आप जितना भी प्रेशर दे वो फिर से ऐसा हो जाएगा, जितना भी प्रेशर दे आप ऐसा हो जाएगा, क्योंकि वो HYDROLIC ख़राब हो चुका है। आपको क्या करना पड़ेगा, वो वो जो hinge है hinge को ही उतार कर फेंकना पड़ेगा। तो अगर 10 साल बाद कोई और hinge फेंक दे तो सेम साइज़ और सेम चीज़ आपको नहीं मिलेगा। लेकिन ये जो butt hinge है ये आप 50 साल पहले सेम ही थे, अब भी सेम ही है। 50 साल पहले लोहे का था, अभी ये स्टील का है, बहुत ही अच्छा है, स्टील का है। और जो 50 साल पहले जो भी मेटल का था, लोहे का था, वो अब भी चल रहा है। थोड़ा सा रंग इसमें तो रंग थोड़ा सा डालना पड़ेगा, थोड़ा सा तेल डालकर। और ये देखिए, ये hinge में ये जो बोथ साइड है ये वेल्डिंग है। देखिए ये बोथ साइड, ये इसका जो मुंह है ये पूरा वेल्डिंग किया हुआ है। आप अगर थोड़ा सा रस्ट हो जाए, थोड़ा सा ये थोड़ा सा टाइट हो जाए, तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल और को, कोई भी रिफाइंड ऑयल इसमें डाल दीजिए, ये ये फ्री हो जाएगा। और ये बहुत ही ड्यूरेबिलिटी है। इसका गेज देखिए, इसका आप इसका गेज देखिए 14, ये ये गेज 14 गेज है, टू एम एम का है, 14 गेज टू एम एम का है, ठीक है, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा, ये पूरा स्टील है, ये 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 मेटल नहीं है। तो आपको अगर ड्यूरेबिलिटी चाहिए, आपको अगर maintenance free चाहिए, मुझे ये सब चाहिए, मुझे ड्यूरेबिलिटी चाहिए, मेंटेनेंस चाहिए। आप अगर आ, आप अगर ये दरवाज़ा क्या होता है उसके अंदर HYDROLIC के अंदर सबके अंदर स्प्रिंग रहता है, स्प्रिंग सब कुछ के अंदर जितना भी hinges है, सॉफ्ट hinge है, टू डी थ्री डी जितना भी HYDROLIC hinge है, सब में क्या होता है वो ऑटोमेटिक हो जाएगा। आपको थोड़ा सा सुविधा होगा, थोड़ा सा सुविधा होगा, ठीक है, थोड़ा सा आपको सुविधा होगा, लेकिन वो थोड़ा सा सुविधा पाने के लिए आपको और, और एक चीज़ है, वो लगाने में जो कारपेंटर है बहुत ही इजी से लगा देता है, लेकिन ये लगाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। काट को इधर में हाथों से इसको ये करने में जो कारपेंटर है थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, इधर में थोड़ा सा डेप्थ करना पड़ेगा, खुदाई करना पड़ेगा, इसको सेट करना पड़ेगा, उसके बाद ड्रिल करना पड़ेगा, ठीक है। और वो उसको भी ड्रिल करना पड़ेगा, लेकिन वो मशीन से ड्रिल होगा, ये मशीन से ड्रिल नहीं होगा, ये हाथों से मैनुअली इसको खुदाई करना पड़ेगा। और इसलिए एकदम maintenance free है ये ये कभी भी हैंगिंग नहीं होगा। ये अगर हम ये ख़रीदे, ये ये पल्ला में आएगा और ये जो ये और ये आएगा जो कॉर्नर में जो डबल डोर होगा, डबल डोर के बीच में ये रहेगा। देखिए ये बीच में डबल डोर के बीच में ये रहेगा, ऐसे करके ये कॉर्नर में ऐसा होगा। देखिए कॉर्नर ऐसा ऐसा होगा, देखिए इस साइड में एक होगा, इस साइड में एक होगा, तो ये ये ऐसा करके कॉर्नर ऐसे करके हम खोलेंगे, ऐसे करके खोलेंगे। ये corner corner side corner side के लिए है, जो इस कॉर्नर साइड में ऐसा होगा, इसमें एक डोर होगा, इसमें एक डोर होगा, इस साइड में एक डोर, इस साइड में डोर, तो बीच में ये डबल फोल्ड वाला ये hinge चाहिए, कब्जा चाहिए। तो इसके लिए आ, इसके लिए कारपेंटर ये दो लिया और जो जितना भी पल्ला है हर पल्ला में दो दो करके लगाकर, इसलिए मैंने ये लगाया। तो आपको अगर ये लगाना है तो आप जो जितना भी सारा मॉडर्न जितना hinge है वो आप थोड़ा सा आ, थोड़ा सा अवॉइड कीजिए। उसका दाम भी बहुत ही महंगा है, एक हंड्रेड रुपीज़ से आप अगर हाइड्रोलिक लेंगे तो उसके दाम three eighty, four eighty, five sixty और गोदरेज का बहुत ही प्योर स्टील का आप लेंगे तो गोदरेज का दाम फोर सिक्सटी से लेकर एक हज़ार रुपये पर पीस आप पर सेट आपको मिलेगा। और इसका दाम कितना है, ये स्टील का है, इसका दाम ओनली थर्टी फाइव रुपीज़ है, ओनली थर्टी फाइव रुपीज़। आपको इसके साथ ये three by four steel nuts आपको चाहिए, स्टील स्क्रू चाहिए, और इसके इसके साथ भी थ्री या थ्री फोर ना थ्री फोर नहीं, इसके एक इंच या डेढ़ इंच आपको चाहिए। ये एक्यूरेट नहीं है, आप थोड़ा सा चेक कर लीजिए, एक इंच से लेकर डेढ़ इंच तक। आ, हाँ, इसमें एक इंच, एक इंच होगा, ठीक है, एक इंच इसका जो स्टील स्क्रू है, एक इंच स्टील स्क्रू से ये लगेगा। थोड़ा सा आपको स्क्रू आपको नट खरीदना पड़ेगा। तो ये देखिए, ये मैंने लाया। तो मैंने आपको, मैं ये आपको दिखाऊंगा भी, तो ये आपके, आपको दिखाऊंगा। तो आई होप तो आपको समझ गया, I hope you you can understand why I am using this the the traditional butt hinge in my kitchen, modular kitchen, to to set this one on the door cabinet. Okay, so आप ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है और ये बहुत ही बहुत ही सीक्रेट है, कोई भी नहीं आपको ये बताएगा। आपको अगर पसंद लगा हो, आप अगर इसको शेयर करना चाहते हैं तो ये जल्दी से जल्दी आपको जितना भी रिलेटिव है, जितना भी फ्रेंड्स हैं उनके साथ शेयर करें। तो क्या होगा, इससे पैसा भी बचेगा, ड्यूरेबिलिटी होगा, और जो in in the future after ten years fifteen years वो चेंज करने की कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये आपको बहुत ही कम मिलेगा पूरा पूरा चैनल में, पूरा एक्सपीरियंस करके मैंने आपको बताया। I hope you enjoy this video. Thanks for watching.